एक blind girl के neighbor का murder हो जाता है उसे जो भी पता है इससे उसकी life complicated हो जाती है Hello friends, आज के मारी movie In Darkness ये 2018 की एक thriller suspense movie है इस movie की ending में twisted है तो इस video को हम तक जरूर देखेगा मैंने आपको जो story बता है इससे और भी जादा चीज़े इस movie में है स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे request करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इससे like और comment ज़रूर कर दीज़ेगा अब इना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है हमारी main character जिसका नाम है Sophie का हमसे introduce होती है फर्स सीन से हमें पता चलता है कि movie स्टूडियो के लिए music composition का काम करती है इसके बाद वो किस तरीके से घर जाती है क्या उसकी habit से इसके बार में हमें पता चलता है वो हमेशा एक coffee shop आती है जिसके बाहर एक violin player होता है अपने लिए जब एक coffee buy करती है तो violin player को भी दे देती है ये दोनों अच्छे friends है वो घर आने के बाद firstly अपने building का locker चेक करती है यही चेक करते हुए आज उसे उसके neighbor मिली उसके neighbor का नाम है Veronique Veronique की एक special smell थी इसे Sophie आपको हमेशा पता चल जाता था कि Veronique ही है Veronique ने Sophie को thank you कहा Actually Veronique के father की event में Sophie ने play किया था Veronique Sophie से बुछती है मेरे father के बारे में जो भी बात की जाती है क्या तुम्हें वो सच लगता है यानि कि Veronique के father कुछ controversial चीज में फसे हुए है इसके बारे में हमें आगे पता चलेगा Sophie आगे ती है तुम्हें अपने father के बारे में क्या लगता है यह सबसे ज़्यादा important है Sophie ने आज घर आकर practice की रात में जब वो सो रही थी तो उसे Veronique और उसके boyfriend का जगड़ा सुनाई दे रहा था तो उसकी सही से नीन नहीं हो पाई अगली दिन जब वो घर आ रही थी तो Veronique का सकाफ यह स्टेस पर था इस वज़े सो नीचे गिर गई उसके हाथ पर चोट आ गई थी फिर से Sophie ने अपना locker चेक किया जिसमें उसे letter और एक poison मिलता है poison अपने बास रखकर letter को जला देती है रात में सोफिया से Veronique फिर से lift में मिली Veronique किसी से भाग रही थी पर lift की वज़े से वो बच जाती है सोफिया ने Veronique से का कि तुम्हारा सकाफ यह नीचे पड़ा हुआ था Veronique कहती है मेरे लिए इसे समाल कर रखना वैं जो send यूज करती हूँ इसका नाम में liquid gold अब यहाँ पर Veronique जड़ा court words में पात कर रही थी सोफिया घर में आई तभी Veronique की उपर से चिलाने की आवाज आती है कुछ struggle हुआ और Veronique उपर से नीचे गिर गई उसकी date हो जाती है पुलिस को बुलाय जाता है सोफिय से वो question करते है क्या तुम Veronique को जानती थी सोफिय कहती है कि वो मेरी friend नहीं थी हम सिर्फ hallway में आते जाते मिला करते थे यहाँ पर जो investigating detective है इसका नाम है Miles Miles से बहुत ही अच्छा detective होता है वो सोफिय से बुशता है क्या तुम्हें कुछ भी दिखाई नहीं देता सोफिय कहती कि मैं थोड़ी से light sensitive हूँ बाकि उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता इसके बाद हमारा और एक main character Mark और उसके sister Alex हमें दिखाई जाते है Mark Veronique का boyfriend है और उसी से वो भाग रही थी उसकी sister उसे पुछती है कि काम हो गया यानि कि उसके sister नी Veronique को मारने के लिए उसे भीजा हुआ था Mark कहता है कि एक problem है Veronique की neighbor ने मुझे देख लिया यानि कि सोफिया के बारे में बात कर रहा था उसे अब तक पता नहीं कि सोफिया blind है Alex को Veronique का से एक USB चाहिए था इस USB में बहुत ही important चीज़े है यह USB मार्क को Veronique के apartment में कहीं भी नहीं मिला Alex मार्क से कहती है जल से जल उस USB को ढूंडो और neighbor को मार डालो मार्क डारेक्ली Veronique के dead body के पास hospital में भी पहुच गया था उसकी सारी चीज़े चेक करता है उसमें उसे USB कहीं भी नहीं मिला नूस से हमें पता चलता है कि Veronique के father एक बहुत ही बड़ी politician है आज कल उनके खिलाब protest चल रहा है क्योंकि war में उन्होंने बहुत सारी innocent लोग को मार डाला था next scene में हम देखते हैं कि मांक रात में सोफिया को मारने के लिए आया हुआ है उसे मार ही डालता पर उसने notice किया कि सोफिया कुछ भी देख नहीं सकती सोफिया को भी पता चल गया था कि उसके घर में कोई है पर मांक वहाँ से चला जाता है डिरेक्टू माइल्स ही विरोनिक के बारे में information निकलवाता है सबको लग रहा था एक suicide है पर अभी अभी उसे पता चला कि विरोनिक pregnant थी उसने अभी अभी nose job भी करवाया हुआ था यानि कि अगर वो अपने आपको improve कर रही थी तो suicide नहीं कर सकती है इसके बाद विरोनिक के फादर के यहां उसका funeral चल रहा था माउक को अभी अभी पता चला कि विरोनिक pregnant थी ये माउक का ही baby था वो इस बारे में उसके sister से बात करता है कहता है या तुम्हें इसके बारे में पता था sister कहती है तुम जादा इस बारे में सोचो मत विरोनिक को उसके फादर ने मारा और तुम सिर्फ एक जरिया थे अब विरोनिक को उसके फादर ने क्यों मारा इसका reason उस USB में है विरोनिक के फादर का नाम है Radish और उन्हें के लिए Alice काम करती है वही चाहते थे कि विरोनिक की डेथ हो जाए विरोनिक को मारने का काम उसी के boyfriend Mark को दे दिया गया इस funeral पर Sophie पियानो प्ले करती है अलेक्स ने Mark से पूछा कि उस neighbor का क्या हुआ Mark कहता है कि वो blind थी उसने मुझे देखा नहीं Sophie वही धुन प्ले कर रही थी जिसे विरोनिका के फादर बच्पन में गुन-गुनाया करते थे इस बात से फादर emotional होके वो Sophie को अपने साथ ले कर जाते है विरोनिका की बच्पन की बाते उसे बता रहे थे बात करते करते ही Radish को एलिक्स ने बुला लिया Sophie के पास का poison वो Radish की ड्रिंग में मिलाने वाली थी तब ही एक आवास से वो डिस्ट्राक हो गई उसका poison नीचे गिर जाता है एलिक्स ने Radish को बताया कि पुलिस को अब भी लग रहा है विरोनिका की डेथ एक सुसाइड थी इन्हों वरी करने के कोई भी जरूरत नहीं बात करने के बाद Radish फिर से Sophie आके पास आया उसे कहता है अब मुझे कुछ काम है पर मैं तुमसे फिर से मिलना चाहूंगा Sophie भी इसके लिए हा कहती है अब यहां से जाने के लिए Sophie को एक प्रॉल्म है उसका poison नीचे ही पड़ा हुआ है उसने poison का छोटा सा container break कर दिया जाते वक्त अपने champagne का glass नीचे गिरा देती है जिससे सब काच में उसका poison पता ना चले यह सब करते वक्त वो बहुत ही ज़्यादा डर गई थी यहाँ पर वाश रूम में Sophie और Alex मिले Alex चेक करती है जाते जाते सोफिया गयती है इस शूस तुमारे बहुत अच्छे है सोफिया कुछ भी देख नहीं सकती तो Alex इस बात को मजाग में लेती है रात में घर जाते होग सोफिया का रस्ता कुछ गुण्डों ने रोक लिया सोफिया उन्हें सब कुछ पैसे बगरा देने के लिए रेड़ी थी पर वो उसके साथ जबरदस्ती करने लग गए उसके साथ कुछ भी हो सकता था पर तब ही वहां माक आ गया माईग ने इन सब से फाइट की और सोफिया को बचा लिया सोफिया बहुत ही डर गई थी माक उसे अपना हाथ देता है कहता है मैं तुम्हें हट नहीं करूंगा इसके बाद यह दोनों कैफे में आए सोफिय माक से बुछती है क्या तुम रात में ऐसे स्टीट से घुमते रहते हो माक कहता है जटीट के साथ एक सिक्यूरिटी फ़र्म में हूँ जो भी हुआ यह सिर्फ एक कोईंसिडन्स था वो सोफिय से कहता है तुम्हें इस इंसिडन्स के बारे में पुलिस को बता देना चाहिए सोफिय कहती है मैं फिर से पुलिस से डील नहीं करना चाहती है उसने कहा कि आभी अभी वेरोनिक की डेथ हुए तो पुलिस ने मुझे क्वेशन किया था मार्क पुछता है कि तुमने क्या बताया सोफी कहती है मुझे कुछ भी सुनाई भी नहीं दिया था मैं हेड़फोन लगा कर गाने सुन रही थी बुलिस को भी उसने कुछ भी बताया नहीं था वो गहती कि मेरे पास वेरोनिक का सकाफ है मैंने इसके बारे में भी उन्हें कुछ भी नहीं बताया मैं नीचे गिर गई थी वो इसी वज़े से इस काफ पर मेरा प्लड लगा था सोफी जब कैफे से बाहर जाती है तो उसके फ्रेंड को कहती है कि अगर यह आदमी फिर से तुम्हें दिखा तो सैड सा म्यूजिक चलाना सोफी को रात में उसके बज़बन के ट्रामेटिक्स अपने याद आते है अगली सुबा जब सोफी पियानो बज़ा रही थी तो उसने नोटिस क्या वेरोनिका ने अपना USB उसके पॉकिट में डाल दिया था बनने से पहले लास्ट टाइम उसने बोला था उसका सेंट लिक्विड गोल्ड है यही उस USB का पास्वर्ड भी है सोफी से मिलने के लिए फिर से डिरिक्ट टू माइल साय या तुम्हें उस इंसिटन्ट के बारे में और भी कुछ याद आया सोफी कहती कि मुझे कुछ भी पता नहीं है इसके बाद सोफी और एक कैरेक्टर से मिलती है इसका नाम है नील नील उसे कहता है कि अब तुम्हें गायब हो जाना चाहिए तुम्हारा मिशन कॉम्परमाइस्ट हो चुका है इसका मतलब है सोफी एक इंटलीजन्स की कमपणी के लिए काम करती है रैडिश को मारना है उसका मिशन था सोफी कहती कि मैं इस तरह से अब पीछे नहीं अट सकती है यहाँ दगाने के लिए मैंने बहुत सारे सैक्रफाइजिस किया है रैडिश को मारना यह उसके लिए परसनल है वो गहती कि मेरे पास और एक वे है मैं रैडिश को मार सकती हूँ अपने पास की USB ट्राइव और पासवाड उसने नील को दे दिया नील और सोफिया के बीच की रिलेशनशिप एक फादर डॉटर की तरह है इसलिए नील उसके लिए बहुत ज़ादा वरी करता है अचानक से रस्ते से चलते हुए सोफिया को एक वेन में डाल कर ले जाया जाता है उसे बान कर कुछ लोग टॉर्चर कर रहे थे उसे पूछते हैं तुम्हें USB के बारे में क्या पता है वो उने कुछ भी नहीं बता दे वो उसे मार डाल दे तब ही मार्क वहाँ पहुश गया सबको मार डाल कर वो सोफिय को बचा लेता है वो कहता है तुम्हारे पास की USB तुम्हारे लाइफ के लिए बहुत ज़ादा इंपोर्टन्ट है वो USB तुम मुझे दे दो सब कुछ ठीक हो जाएगा मार्क भी सोफिया को जबरदस्ती लेकर जा रहा था सोफिया स्ट्रगल करती है तो मार्क कहता है मैं तुम्हारे बारे में सोच रहा हूँ सोफिया मानती नहीं आस्वास पुलिस थे तो उनसे उसने हल मांगे मार्क फिर यहाँ से चला जाता है सोफिया इंजोर थी तो उसे हॉस्पिटल में एडमिट करते है उसे नील मिलने के लिए आया वो गहता है यह जो USB तुमने मुझे दी थी यह सबसे जादा इंपोर्टन्ट है रैडिज ने जो भी किया था और जो भी उसको उपरेशन चल रहा है इसके बारे में सब कुछ इंफॉर्मेशन इस USB में है अगर यह USB किसी को मिलती है तो रैडिज को रिप्लेस कर सकता है यह USB चुराने के पीछे दो लोग थे एक ती विरोनिका उसका कोड नेम था Gold दूसरा जो है उसका कोड नेम है Silver उसके बारे में उन्हें अब तक पता नहीं विरोनिका कहती है कि मैं Silver के पास बहुच जाऊंगे नील कहता है इन कोड की वज़े से तुम रैडिज तक बहुच सकती हो हॉस्पिटल से भागने का रास्ता बता कर नील वहाँ से जला गया इस टाइम नील की दविद बहुत ही खराब थी वो अपने मेडिसिन भी नहीं ले रहा था सोफिया जब घर पर आई तो उसका पुरा घर दहसनेस पड़ा हुआ था से सैर से वाइलन की आवाज सुनाए देती है सोफिया ने अपने फ्रेंड को कहा था कि अगर ओ मार्क को देखे तो सैर सा वाइलन बजाए सोफिया भी मार्क को मैसेज दे देती है कि उसे आकर मिले सोफिय वेरोनिक की फ्लैट में बैलकनी के पास खड़ी थी जब मार्क वहाँ पहुषता है तो सोफिय ने पूछा जब तूने वेरोनिका को मारा था तो क्या वो वही खड़ी थी मार कहता है वेरोनिका की मेंडल हालत सही नहीं थी मुझे उसे मारने के लिए भीजा तो गया था पर मैंने उसे नहीं मारा वो अचाहती थी कि मैं उसके साथ भाग जाओ पर मैं कर नहीं सकता था वो प्रेगनन्ट थी और मुझे पनीश करने के लिए उसने सुसाइड कर ली सोफिय मार्क के पास आकर कहती है जब मैं छोटी थी तो मेरी फादर मुझे और मेरी सिस्टर को दोनों को ब्लाइंड फोल्ड करकर पियानो सिखाया करते थे यानि कि सोफिय की सिस्टर को पता हो कि ब्लाइंड होना क्या होता है सोफिय के पास का वेरोनिक का सकाफ लेकर वो मार्क के आकों पर बांदी है इसके बाद वो उसके साथ इंटिमेट हो गई इंटिमेट होने के बाद सोफिया मार्क से यह थी है कि मैं बोस नहीं आके एक छोटी सी विलेज में रहा करती थी एक दिन सर्वियन मिलिटरी जाई और उन्होंने मेरे पूरी फैमिली को मार डाला वो चिप गई थी इसलिए बज़ गई उस मिलिटरी का बॉस रैडिश था मार्क सोफिया से कहता है तुम बदला लेना चाहते हो पर इससे भी तुमें कुछ भी हसिल नहीं होगा अब जो तुमारे अंदर का डाकनेस है वो और भी जादा बढ़ जाएगा सोफिया मार्क से कहती है मुझे तुमारी सिस्टर से मिलना है सोफिया ने फिगर आउट कर लिया था ये मार्क की सिस्टर ही वेरोनिका के साथ काम कर रही थी सोफिया मार्क से कहती है तुमारी सिस्टर को जाकर बताओ कि मैं उसी यूएजबी दे सकती हूँ ये दोनों एक जगावर मिले और सोफिया ने एलेक्स को USB दे दिया सोफिया ने अपने पास भी एक कॉपी रखी है एलेक्स पुछती है तुम्हें इसके बदले में चाहिए क्या सोफिया ने कहा मुझे रैडिश के साथ अकेले में टाइम चाहिए यानि कि उसे मार सके सोफिया एलेक्स को ब्लैक्मेल करती है एलेक्स के पास और भी कोई चॉइस नहीं था अगर एसा उसने नहीं किया तो सोफिया उसके बारे में सब कुछ रैडिश को बता देगी वیरोनिका के फ्यूनरल पर एलेक्स सोफी और रैडिश के गाड़ी में मिटिंग फिक्स करती है फ्यूनरल के बाहर भी रैडिश के लिए प्रोटेस्ट चल रहा था रैडिश सोफिया से कहता है ये लोगों के मरने से मुझे कुछ भी फरक नहीं परता लोग छुबने की कोशिश करते है पर मैं उन्हें ढून कर मार डालता हूँ सोफिया के फैमिली को भी इसी तरीके से उसने मार डाला था तो सोफिया इस बात से चिट गई वो चाकों से अभी के अभी रैडिश को मारने की कोशिश करती है पर Radish उसे रोक लेता है वो कहता है तुम में ये जो सब daring है ये तुम्हारे father से नहीं आती Radish को Sophia के बारे में सब कुछ पता है उसने Sophia को कहा एक दिन में तुम्हारी मदर को जंगल में लेकर गया था मैंने जबदस्ति उसका रेप किया मैं powerful हो इस वज़े से तुम्हारी मदर ने कुछ भी नहीं कहा यानि कि Radish सोफिया को बता रहा था कि उसकी डॉटर है जिस दिन Radish ने सोफिया की फैमिली को मार डाला था उस दिन मारने से पहले उसने सोफिया की मदर का फिर से रेप किया था इस सब बात पता चलने के बाद सोफिया और भी ज़्यादा खुसा हो गई उसे मारने की बहुत कुशिश करती है पर मार नहीं पाती है Radish उसे गाड़ी से बाहर निकाल देता है हमें एक flashback से पता चलता है उस war में नील नहीं सोफिया को बचाय हुआ था वो नील को help करने के लिए call करती है पर उसकी बिमारी की वज़े से उसकी date हो गई थी नील की assisteur ने सोफिया से का तुमारे इस country से भाग जाने के लिए नील ने कुछ plans किये थे अगर तुम चाहो तो जल्दी से भाग सकती हो सोफिया बदला लिये भी ना कही भी जान नी सकती वो help मांगने के लिए police station आई हुई थी पर अपना mind उसने change कर दिया मायल्स को जब इसके बारे में पता चला तो सोफिया से मिलने के लिए आता है उसे सब कुछ बताने के लिए कह रहा था तो सोफिया कुछ भी बताती नहीं मायल्स ने का तुम भी mystery box की तरह हो वो अन तब उसके बारे में जान ही लेगा रात में रैडिज आलेक्स को अपने पास बुलाता है उसे पता चल गया था कि आलेक्स उसे धोका दे रही थी आलेक्स ने जब realize किया कि वो danger में है तो जल्दी से वहाँ से भाग जाती है रात में एलेक्स मार्क से मिली उससे कहती है मुझे इस country से निकल जाने के लिए help करो वरना रैडिज मुझे मार डालेगा मार्क उसे help नहीं करना चाता था तो एलेक्स कहती है फैमिली के लिए तुम्हे help करना ही पड़ता है मार्क ने अपने बेबी की सोनोग्राफिक की फोटो एलेक्स को दिखाई वो गहता है फैमिली की वज़े से ही मैं अब तुम्हे help नहीं करूँगा एलेक्स की वज़े से वेरोनिका की date हुई इसे का बदला वो एलेक्स से ले रहा था मार्क की help ना करने की वज़े से एलेक्स को उसका driver ही मार डालता है रात में जब सोफी घर पर अकेली थी तो उसके बास रैडिश आया वो गहता है कि इतनी अजीब बात है मेरी दोनों डॉटर्स मुझे मारना चाहते थी वो बीचे से आकर सोफी का गला दबाने लग जाता है मार्क को पता है कि सोफिया डेंजर में है तो उसे बचाने के लिए वो भी building में आ गया रैडिश के बहुत सारे आदमी नीचे थे तो इन सब से वो fight करता है मार्क भी इंजर हो गया था सोफिया ने देखा वो इसे help करने लग गई उसने first time movie में कुछ देखा था मार्क realize करता है ये सोफिय सब कुछ देख सकती है उससे कहता है कि जल्दी से आज से भाव जाओ वरना पुलिस तुमें भी पकड़ लेंगे तुम हर किसी को नहीं बचा सकती है अब हमें पता चलता है सोफिया first time से मार्क को use कर रही थी मार्क ने जब उसका पीछा किया तो उसे उसके बारे में सब कुछ पता था उस पर कोई शक ना करे इसलिए वो blind है इसका pretend कर रही थी वो सही तरीके से pretend कर सकती है क्योंकि बचपर में उसकी sister blind थी उसने previously मुवी में मार्क से कहा था मेरे फादर मुझे और मेरी sister को blindfold फोल लगा कर training दिया करते थे सोफिया की sister blind थी तो फादर चाहते थे सोफिया को भी पता हो ये blind होना क्या होता है इसी वज़े से blind होकर सोफिया अपने lifestyle continue कर सकती थी इसी को इस पर शक भी नहीं गया सोफिया जल्दी से यहां से चली के डिरेक्ट्टू माइल्स भी इस crime scene तक पहुँश गया वो सोफिया को यहां से जाते होए देखता है अगर हो चाहता तो उसे रोक पाता पर यहां जो भी हुआ इसके वारे में उससे पूरा idea है उससे पकड़ने की कोई भी कोशिश नहीं करता इसी तरहीं कैसे इस movie का end हो जाता है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजएगा बहुत सारी movies लेकर आते रहता हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजए और बेल निट्विशन आइकों दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब तके लिए thank you आप अपने आपका खैर रखिया है